को वो कलर कम दिख रहा है, यानी कम विजिबिलिटी आ रही है, तो उसको कैसे बढ़ा सकते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं, देखिए कितनी अच्छी वाइब्रेंसी आ गई है कलर में, हमें ब्लीच करने की नीड नहीं होती। ये देखिए। Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys आज का जो टॉपिक है आपको थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा। गाइस आज हम जो हेयर कलर करने वाले हैं वो हम कलर ट्रीटेड हेयर पर ही हेयर कलर करने वाले हैं। तो गाइस कलर ट्रीटेड हेयर पे हम कलर करने वाले हैं और गाइस इस पे जो मैंने कलर किया था वो कलर मैंने किया था सेवन पॉइंट फाइव। तो गाइस मान लीजिए आपने किसी क्लाइंट का सेवन पॉइंट फाइव ये कलर किया हुआ है या एक्स वाई जेड कोई सा भी आपने उसका कलर किया हुआ है, लेकिन जो कलर है आपका थोड़ा वार्म और कूल फैमिली से थोड़ा अलग होगा। जैसे कि जो मोगनी है उसमें कूल कलर भी होता है उसमें और वार्म कलर भी होता है। तो आप मान लीजिए आपने किसी क्लाइंट का कलर किया है, वार्म कलर किया है, तो वार्म कलर जब आपने किया होता है तो उसकी थोड़ी सी जो वाइब्रेंसी हमें बढ़ानी होती है, तब हम उस ग्लोबल की वाइब्रेंसी को कैसे बढ़ा सकते हैं, आज वो इस वीडियो में हम आपको क्लियर करके दिखाने वाले हैं। जैसे कि ये कलर जो हमने किया है इसकी जो वाइब्रेंसी है उसको हम कैसे बढ़ाएंगे वो आज हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। आप देख सकते हैं इस कलर का पहले ये जो कलर किया हुआ है अभी ये आपके कलर देख सकते हैं। देखिए इसमें वाइब्रेंसी तो है, विजिबल तो ज़्यादा हो रहा है। इसको और विजिबल दिखाने के लिए हमने क्या करना होता है, हम एक कलर ट्यूब लेंगे जिसमें कोई भी रिफ्लेक्शन नहीं होगी, क्योंकि अगर कोई रिफ्लेक्शन वाला कलर हम लेंगे वो रिफ्लेक्शन इसकी रिफ्लेक्शन के साथ मिलके कोई अदर कलर बन जाएगा और अदर रिफ्लेक्शन कोई दूसरी रिफ्लेक्शन देने लग जाएगा। तो हम इसकी, हमें जस्ट इसकी डेप्थ बढ़ानी है। तो कलर की डेप्थ को कैसे बढ़ा सकते हैं, कोई हाई डेप्थ वाला कलर यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमारा जो है स्ट्रिक्स में टेन नंबर, ये कोई सा भी नंबर ले सकते हो आप, लॉरियल सोर्स को किसी में भी ले सकते हो, लेकिन ये जो टेन नंबर ले रहे हैं हम Extralightblonde, इससे हम इस कलर की डेप्थ को बढ़ाएंगे और आपको दिखाएंगे कि इसकी वाइब्रेंसी किस तरीके से हम बढ़ सकती है। तो गाइस पहले हम कलर बना लेंगे थोड़ा सा। और गाइस कभी भी आपको कलर की डेप्थ बढ़ानी है तो आप हाई लिफ्टिंग कलर यूज़ कर यूज़ कर सकते हो। स्ट्रिक्स में तो गाइस टेन नंबर मेरे को ज़्यादा बेस्ट लगता है, हाई लिफ्टिंग का ही काम करता है। वैसे तो ये नॉर्मल बेस कलर टेन नंबर का है, लेकिन टेन नंबर जो है हमारा उसकी भी लिफ्टिंग अच्छी खासी हमें मिल जाती है। लॉरियल में तो गाइस हाई लिफ्टिंग सीरीज़ अलग ही बना रखी है। अगर आपको नहीं पता कि हाई लिफ्टिंग सीरीज़ कौन कौन सी है लॉरियल में तो कमेंट करके मुझे बता देना, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। तो गाइस ये देखिए ज़्यादा क्वांटिटी में हमने कलर नहीं निकाला, कलर हम जस्ट इतना ही निकालेंगे। और जो हम डेवलपर यूज़ करेंगे गाइस, वो डेवलपर जो हम यूज़ करेंगे वो यूज़ करेंगे थर्टी वॉल्यूम, क्योंकि गाइस कलर ट्रीटेड हेयर है, पहले से कलर हो चुका है, कलर वाले बाल है, तो थर्टी वॉल्यूम हम यूज़ करने वाले हैं।
कलर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गाइस जो इसका मिक्सिंग रेशियो होता है वो वन इंच टू वन होता है। जितना आपका कलर होगा उतना ही आपका डेवलपर होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए आपको दिख रहा होगा वन इंच टू वन, यानी कि बराबर बराबर आपका होगा। जो डेवलपर होगा उतना ही आपका कलर होगा। थोड़ा सा जो है कलर और ले लेंगे, हमें कम पड़ सकता है। और गाइस कलर से रिलेटेड मैंने और भी काफ़ी ज़्यादा वीडियोस बना रखी है, आप वीडियोस जाकर देख सकते हो। आपको कोई सी प्रॉब्लम होती है मुझे कमेंट करके बता देना, और मैं सारी कमेंट का रिप्लाई नहीं कर पाता गाइस, क्योंकि गाइस मुझे पता नहीं चलता, क्योंकि इतनी सारी कमेंट एक साथ आती है तो मैं मुश्किल हो जाता है सबका एक साथ रिप्लाई करना। तो रीड में सारी कमेंट करता हूँ, तो आप कमेंट करते रहा करो। और कमेंट ये भी मेरे पे कमेंट आई थी कि सर मैंने किसी क्लाइंट का ग्लोबल किया था और उनको वो कलर कम दिख रहा है, यानी कम विजिबिलिटी आ रही है, तो उसको कैसे बढ़ा सकते हैं। तो ये टॉपिक मैंने वहीं से ही सिलेक्ट किया था। तो गाइस ये देखिए टेन नंबर मैंने ले लिया है और हाफ हाफ करके इसकी एप्लीकेशन करेंगे, क्योंकि एक साथ कलर अच्छे से लग नहीं पाता। देखिए और इसकी विजिबिलिटी बढ़ा के आपका फाइनल रिजल्ट भी बताएगा। वीडियो गाइस एंड तक देखा करो, ताकि आपको जो मैं बीच बीच में भी जो बोलता रहता हूँ ना, काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल होती है वो चीज़ें। काफ़ी लोग वीडियो स्किप कर देते हैं, क्वेश्चन सेम पूछते हैं, और जो मैंने वो जबकि वीडियो में बता रखा होता है, इससे साफ पता चलता है या तो वीडियो आप आधी देखते हो या फिर वीडियो अच्छे से नहीं देखते हो। और पीछे से भी अच्छे से लगाएंगे। और मैंने हमेशा बोलता हूँ कलर करते समय आपको ब्रश इस साइड से भी आपको चलाना होता है। ये देखिए, और बिफोर और आफ्टर एक साथ मैं आपको दिखा दूंगा कि कितनी हमारे को वाइब्रेंसी बढ़ी है, कितनी वाइब्रेंसी देखने को मिली है। अच्छे से कलर लगाएंगे।
और रिफ्लेक्शन वाला यूज़ बिल्कुल मत करना डेप्थ बढ़ाने के लिए। जैसे कि रिफ्लेक्शन बढ़ाने के लिए भी ट्रिक होती है, उसकी भी टेक्निक होती है। अभी आपको मैं नॉर्मल बेसिक से करा रहा हूँ कि आप कैसे कलर की डेप्थ बढ़ा सकते हैं। इसलिए मैंने मना कर रहा हूँ। जैसे कि मान लीजिए आपने क्लाइंट को किया है कॉपर फैमिली का कलर और उसकी सिर्फ डेप्थ बढ़ानी है और आप कलर यूज़ कर रहे हो ट्वेल्व पॉइंट वन, क्योंकि वो भी एक हाई लिफ्टिंग कलर है और जो ट्वेल्व पॉइंट वन है वो आपकी जो रिफ्लेक्शन को कॉपर को न्यूट्रलाइज कर देगा, यानी कि उसको ख़त्म कर देगा। इससे आपको सिर्फ डेप्थ डेप्थ मिलेगी, रिफ्लेक्शन कोई देखने को नहीं मिलेगी। अगर क्लाइंट की चॉइस हो कि मुझे थोड़ा सा जो रिफ्लेक्शन कॉपर की चाहिए। काफ़ी चीज़ें होती है समझने के लिए गाइस, उसको धीरे धीरे समझना होता है। तो वीडियो को एंड तक देखा करो, अच्छे से समझा करो, देन कमेंट किया करो। ये कलर की एप्लीकेशन ये हमारी कंप्लीट हो गई है। उसको मैं फैला के रखूँगा कलर को ऐसे। और गाइस फॉइल को मैं लॉक नहीं करूँगा क्योंकि ये ग्लोबल टेक्निक कर रहे हैं हम। फॉइल को हम लॉक नहीं करेंगे और हम वेट करते हैं थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स का। तो गाइस वीडियो में स्टॉप कर देता हूँ और आफ्टर थर्टी फाइव मिनट्स बाद मैं आपको मिलता हूँ।
तो गाइस आप देख सकते हैं, देखिए कितनी अच्छी वाइब्रेंसी आ गई है कलर में और पूरे थर्टी फाइव मिनट्स हो गए हैं। तो मैं आपको वॉश करके दिखाता हूँ कि कितनी अच्छी वाइब्रेंसी आ चुकी है। हमने डेप्थ को देखिए कितना ज़्यादा बढ़ा दिया है। तो गाइस वॉश करने के बाद मैं आपको प्रॉपर रिजल्ट दिखाता हूँ।
सो गाइस ये देखिए, ये है हमारा फाइनल लुक। तो गाइस देख सकते हैं आप वाइब्रेंसी में फ़र्क आपको खुद ही दिख रहा होगा। ये देखिए वाइब्रेंसी में कितना ज़्यादा फ़र्क आ गया है। और गाइस देखिए रिफ्लेक्शन में भी ज़्यादा फ़र्क नहीं आया है। ये देखिए कितना अच्छा। आप भी इसी तरीके से गाइस वाइब्रेंसी बढ़ा सकते हो और हाई लिफ्टिंग कलर यूज़ करके इस तरीके से। और अगर आपके पास लोरेल की हाई लिफ्टिंग कलर ट्यूब नहीं है तो आप स्टिक से इजीली बढ़ा सकते हो। टेन नंबर भी एक तरीके का हाई लिफ्ट ही होता है क्योंकि टेन नंबर कोई छोटा नंबर नहीं होता। और इसको हमने थर्टी वॉल्यूम के साथ किया है। गाइस कलर आपको ये कैसा लग रहा है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। गाइस पर्सनली मुझे तो काफ़ी ज़्यादा कलर अच्छा लग रहा है। देखिए वो काफ़ी ज़्यादा ये देखिए विजिबिलिटी इसकी आ रही है। तो गाइस आप कभी भी ग्लोबल करते हो और आपकी क्लाइंट को उसकी जो डेप्थ है यानी कि वो उसको वो कलर ज़्यादा विजिबल नहीं होता, तो आप इसी तरीके से कलर की विजिबिलिटी को बढ़ा सकते हो विदाउट Prilightning. हमें ब्लीच करने की नीड नहीं होती। ये देखिए क्योंकि इतना लेवल तो गाइस ये विदाउट Prilightning भी आ जाता है। देखिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा कलर लग रहा है। तो गाइस कमेंट करके मुझे ज़रूर बताओ कि ये कलर आपको कैसा लगा। तो मिलते गाइस अगली नेक्स्ट वीडियो में। Okay take care, bye bye.